नमस्कार आप देख रहें आलोक एक भारत न्यूज नेटवर्क आपके साथ मैं हूँ निहांकुर वालिया ठंड शुरू होते ही हर साल की तरह इस साल भी 15 नवंबर से चार धाम के कपाड बंद होने शुरू हो गए हैं करूना काल में लाखोश अधालों ने चार धाम के धर्शन किये हर साल बढ़ते ठंड को देखते हुए चार धाम के कपाड बंद कर दिये जाते हैं क्योंकि इस दौरान यहां भारी बर्फ बारी होती है और तापमान शूने से नीचे चला जाता है श्रीत काल के दौरान 15 नवंबर से चार धाम बंद होना शुरू हुए चार धामों में से एक धाम गंगोतरी धाम के कपाड गोवर्धन पूजरा के दिन 15 नवंबर को 12 बचकर 15 मिनट पर बंद हो गए उत्तरकाशी में रविवार को गंगोतरी के कपाड बंद करने की रस्म में कई श्रधालों ने भाग लिया साथ ही तीर्थ पुरोहित भी इस रस्म में मौजूद थे बाद में मा गंगा के उत्सव डोली उनके शीतकालीन प्रवास्थल मुखबा के लिए रवाना हुई हिस्वर्ष कोविट के कारण देर से जुलाई में शुरू हुई यात्रा के दौरान 23,500 श्रधालों ने मा गंगा के दर्शन किये वहीं 16 नवंबर को भईया दूज के अफसर पर केदारनाथ धाम के कपाट प्रहते साड़े आठ बजे बंध हुए केदारनाथ में कपाट बंध होने से पहले विशेश पूजा अर्चना की गई अब अगले साल महाशिवरातरी पर मंदिर के कपाट खोलने की तारीख तै होगी देव स्थानम बोड के मीडिया प्रभारी डॉक्टर हरीश गौर्ड ने बताया के इस साल 1,35,000 से ज्यादा लोगों ने केदारनाथ के दर्शन किये हैं कपाट बंद होने के बाद भगवान की डोली रामपुर के लिए रवाना हुई 17 नवंबर को भगवान की डोली यानि पाल की गुप्त काशी विश्वनाथ मंदिर पहुँचेगी 18 नवंबर को उत्सब डोली शीत कालीन गदीस्तल ओंकारेश्वर मंदिर उखी मठ में पहुँच जाएगी इसके बाद केदारनाथ की शीत कालीन पूचाएं इसी मंदिर में की जाएंगी वही 16 नवंबर को यमनोत्री धाम के कपाड दिन में 12 बच कर 15 मिनट पर बंद कर दिये गए वहीं बात करें बद्रीनाथ धाम की तो 19 नवंबर को शाम 3 बच कर 35 मिनट पर बद्रीनाथ धाम के द्वार बंद कर दिये जाएंगे हिसी के साथ अभी फिलाल मेरे साथ इतना ही देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहें ABNN और साथ ही ABNN.TV पर आप देख सकते हैं देश और दुनिया की तमाम अपडेटिट खबरे भी